लोहरदगा जिले में ज्ञारखन कर्मचारी चयन आयोगद्वारा 21 और 22 सितंबर 2014 को होने वाले ज्ञारखन सम्माने योगता धारी संयुक्त प्रतियोगिता परिक्षा 2023 को लेकर उपायुक्त डॉक्टर भागमारे प्रिसाद कृष्ण ने लोहरदगा नगर परिशत शेत्र के होटल संचालकों के साथ एक बैठक की बैठक में उपायुक्त द्वारा सभी होटल संचालकों को निर्देश दिया गया कि दो दिन परिक्षा को लेकर बेहज सतर्क रहने की आविशकता है यह बहुत सम्वेदन शील परिस्थिती है जिसमें परिक्षा को लेकर किसी भी प्रकार की गडबड़ी फैलाने वालों पर पैनी नजर रखने की आविशकता है होटल संचालक इन दो दिनों के दौरान अपने होटल और होटल परिसर में किसी भी संदिक्द व्यक्ति के होने की सूचना तुरंद जिला प्रशासन को देंगे उनकी होटल में कौन आ रहा ह कैसे रह रहा है इसकी व्यक्तिकत रूप से रूची लेते हुए अपने पास जानकारी रखें कोई ऐसा व्यक्ति दिखें जो संदिक्द जान पड़ता है उसकी सूचना अपने नजदे की थाने को दें साथ ही यह अभी निर्देश दिया गया कि वह अपने होटल में जरू सभी विवस्ता की रहें और पूरी कोशिश है किसी वी कदाचार के बिना ये परीक्शा संपन्न हो और अभ्यरतियों को भी कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं नहीं दोंट मेरी सर घर आपको टाइम पर मिलेगा और ऐसा मिलेगा कि आपकी यह भी बढ़तेंगी यह देखिए सर एवन कॉलिटी के सेमेंट लगा रहा हूं मैं मजबूती का सारा ठेका हम ही लिये है का अरे बॉड़ी भिदाउट स्ट्रॉंग बोन किस काम का ऐ देखिए मजबूत घर चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाईए तब ही तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया परते तो कौन सा टेम्टी लगाए अरे एक ही तो है भारत का सबसे भरोसे मन सलूजा गोड़ टेम्टी बार्स एक्स्ट्रा स्ट्रॉंग हाई अर्थक्वेक रिजिस्टेंस फ्लेक्सिबल बेढ़ बॉंडिंग विद सिमेंट और सालों का भरोसा निर्मान में मजबूती चाहिए तो अच्छे सेमेंट के साथ लगाए सिर्फ सलूजा गोड़ टेम्टी अब सही पकड़े हो कांट्रैक्टर बाबू सलूजा गोड़ टेम्टी बार मजबूती सब कुछ है